मेरे प्यारे देश वाचियों, नमस्कार कोरोना वैस्विक महमारी के खिलाब लड़ते लड़ते अब हम अनलोग टू में प्रवेश कर रहे हैं और हम उस मौसम में भी प्रवेश कर रहे हैं जहां सर्दी, जुकाम, खांसी, बुखार ये सारे नजाने क्या-क्या होता है, ये मामले बढ़ जाते हैं ऐसे में मेरी आप सभी देश्वासियों से प्रार्थना है कि ऐसे समय अपना ध्यान दखिए साथियों, ये बात सही है कि अगर कोरोना से होने वाली मृत्युदर को देखें तो दुनिया के अनेक देशों की तुन्ना में भारत सम्बली हुई स्थिति में है समय पर किये गए लॉकडाउं और अन्य फैसलों ने भारत में लाखों लोगों का जीवन बचाया है लेकिन हम ये भी देख रहे हैं कि जब से देश में अनलोक वन हुआ है व्यक्तिगत और सामाजिक वहवार में लापरवाई जड़ा बढ़ती ही चली जा रही है पहले हम मास को लेकर दो गज की दूरी को लेकर बीच सेकंड तक दिन में कई बार हाथ दोने को लेकर बहुत सतर्क थे लेकिन आज जब हमें ज़्यादा सतर्क्ता की जरुवत है तो लापरवाही बढ़ना बहुत ही चिंता का कारण है साथियों लोकडाउन के दौरान पहुत गंभीरता से नियमों का पालन किया गया था अब सरकारों को स्थानिय निकाई की संस्ताओं को देश के नागरिकों को फिर से उसी तरह की सतर्क्ता दिखाने की जरुवत है विशेशकर कंटेंडमेंट जौन्स उस पर तो हमें बहुत ध्यान देना होगा जो भी लोग नियमों का पालन नहीं कर रहे हैं हमें उन्हें टोकना होगा रोकना होगा और समझाना भी होगा अभी आपने खबरों में देखा होगा एक देश के प्रधान मंत्री पर तेरा हजार रुपिय का जुर्माना इसलिए लग गया क्योंकि वो सारवजनिक स्थल पर मास्क पहने भी न गए थे भारत में भी स्थानिय प्रशासन को इसी चुस्ती से काम करना चाहिए ये एक सो तीस करोड देश वाज़ों के जीवन की रक्षा करने का भियान है भारत में गाउं का प्रधान हो या देश का प्रधान मत्री कोई भी नियमों से उपर नहीं है साथियों लॉकडाउन के दौरान देश की सर्वोच प्राथ्मिक्ता रही कि ऐसी स्थिती ना आये कि किसी गरीब के घर में चूला न ज़ले केंद्र सरकार हो, राज्य सरकारे हो, सिविल सोसाइटी के लोग हो सभी ने पूरा प्यास किया कि इतने बड़े देश में हमारा कोई गरीब भाई भेन भूखा न सोए देश हो या व्यक्ति समय पर फैसले लेने से संबेदन सिल्ता से फैसले लेने से किसी भी संकट का मुकाबला करने की शक्ती अनेक गुना बढ़ जाती है इसलिए लॉकडाउन होते ही सरकार प्रदान मंत्री गरीब कल्यान योजना लेकर आई इस योजना के तहट गरीबों के लिए पौने दो लाग करोड रुप्य का पैकेज दिया गया साथियों बीते तीन महिनों में बीस करोड गरीब परिवारों के जन्दन खातों में सीधे 31,000 करोड रुप्या जमा करवाए गए इस दोरान नव करोड से अधिक किसानों के बैंक खातों में 18,000 करोड रुप्य जमा हुए है इसके साथ ही गावों में स्रमीकों को रोजगार देने के लिए प्रधान मंत्री गरीब कल्यार रोजगार अभ्यान तेज गती से आरम कर दिया गया है इस पर सरकार पच्चास हजार करोड रुप्य खर्च कर रही है लेकिन साथियों एक और बड़ी बात है जिसने दुनिया को भी हरान किया है आस्चर्य में डुबो दिया है वो ये कि कोरोना से लड़ते हुए भारत में असी करोड से जादा लोगों को तीन महने का राशन याने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहुं या चावल को ब्रिटेन की जनसंख्या से बारा गुना अधिक लोगों को और यूरोपियन यूनियन की आबादी से लगभक दो गुने से जादा लोगों को हमारी सरकार ने मुप्त अनाज दिया है साथियों आज मैं इसी से जुड़ी एक महत्वपूर्ण गोश्णा करने जा रहा हूँ साथियों हमारे यहां वर्षा रूतु के दौरान और उसके बात मुख्य तोर पर क्रिशिक शेत्र में एग्रिकल्चर सेक्टर में ही ज़्यादा काम होता है अन्य दूसरे सेक्टरों में थोड़ी सुस्ती रहती है जुलाई से धीरे धीरे त्योहारों का भी माहोल बनने लगता है अब आप देखिए अभी पांच जुलाई को गुरुपुर निमा है फिर शावन शुरू हो रहा है फिर पंदरा अगस्त आएगी रक्षा बंदन आएगा कृष्णा जन्मास्त में आएगी गणेश चतुर्थी आएगी ओनम होगा और आगे जाएं तो काटी बियू है नवरात्री है दुरगा पूजा है दशारा है दिपावली है छटी महिया की पूजा है तो हारों का ये समय जरूरते भी बढ़ाता है खर्च भी बढ़ाता है इन सभी बातों को ध्यान में रखते हुए ये फैसला लिया गया है कि प्रधान मंत्री गरीब कल्यान अन्योजना का विस्तार अब दिवाली और छट पूजा तक यानि नवंबर महिने के आखिर तक कर दिया जाएगा यानि असी करोर लोगों को मुप्त अनाज देने वाली ये योजना अब जुलाई, अगस, सितंबर, अक्तूबर, नवंबर में भी लागू रहेगी सरकार द्वारा इन पांच महिनों के लिए असी करोर से जादा गरीब भाई बहनों को हर महिने परिवार के हर सदस्य को पांच किलो गेहूं या पांच किलो चावल मुप्त महिया कराया जाएगा और साथ ही प्रतेक परिवार को हर महिने एक किलो चनाभी मुप्त दिया जाएगा साथियों प्रदान मंत्री गरीब कल्यान अन्य योजना के इस विस्तार में नब्बे हजार करोर रुपिय से जादा खर्च होंगे और अगर इसमें पिछले तीन महने का खर्च भी जोड़ दें तो ये करीब करीब डेड़ लाग करोर रुपिया हो जाता है अब पूरे भारत के लिए हमने एक सपना देखा है कई राज्यों ने तो बहुत अच्छा काम भी किया है बाकी राज्यों पर भी हम आगरे कर रहे हैं कि इसको काम को आगे बढ़ा है और काम क्या है अब पूरे भारत के लिए एक राशनकार की ववस्ता भी हो रही है यानि एक राश्ट में एक सबसे बड़ा लाप उन गरीब साथियों को मिलेगा जो रोजगार या दूसरी आवश्रक्ताओं के लिए अपना गाउँ छोड़ करके कहीं और जाते हैं, किसी और राज्य में जाते हैं। साथियों, आज गरीब को, जरूरत मंद को सरकार अगर मुप्त अनाज दे पा रही हैं, तो इसका स्वरे प्रमुकृर्प से दो वर्गों को जाता है। पहला, हमारे देश के महंतिक किसान, हमारे अनदेता, और दूसरा, हमारे देश के इमानदार टैक्सपेयर, आपका परिश्रम, आपका समर्पन ही, जिसकी वज़े से देश ये मदद कर पा रहा है। आपने देश का अन्र भंडार भरा है, इसलिए आज गरीब का स्रमिक का चुला जल रहा है। मैं आज हर गरीब के साथ ही, देश के हर किसान, हर टैक्सपेयर का रुणे से बहुत बहुत अभिनंदन करता हूं, उन्हें नमन करता हूं। साथियों, आने वाले समय में हम अपने प्रयासों को और तेश करेंगे। हम गरीब, पीडीत, शोसीत, वंचीत, हर किसी को ससक्त करने के लिए निरंतर काम करेंगे। हम सारी एहतियाद बरते हुए, एकोनोमिक एक्टिविटीज को और आगे बढ़ाएंगे। हम आत्मंदिर भर भारत के लिए दिन रात एक करेंगे। हम सब लोकल के लिए वोकल होंगे। इसी संकर्प के साथ हम एक सो तीस करोड देशवासियों को मिल जुल करके, संकर्प के साथ काम भी करना है, आगे भी बढ़ना है। फिर से एक बार मैं आप सब से प्रार्षना करता हूँ, आपके लिए भी प्रार्षना करता हूँ, आप से आंग्रह भी करता हूँ, आप सभी स्वस्त रहिएं, दो गज की दूरी का पालन करते रहिए, गम्छा, फेस कवर, मांस, ये हमेशा उप्योग कीजिए, कोई लाप परवाही मत बरती है। इसी आंग्रह, इसी कामना के साथ, मैं आप सभी को बहुत बहुत शुब कामनाई देता हूँ, धन्यवाद!